हेलो स्टूडेंट्स, आपका अपने Tutor talk चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं सरकारी नौकरी के बारे में, गवर्नमेंट जॉब जो कि सेंट्रल डिपार्टमेंट में मिलती है और इसका सैलरी का लेवल भी बहुत अच्छा होता है, 29,200 से लेकर 92,300 तक। इनमें कौन-कौन सी पोस्ट होती है, सैलरी कौन कैसी मिलती है, एज लिमिट क्या होती है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है और कुछ स्पेशल डेट नोटिफिकेशन क्या है 2022 का, सबके बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले अब हम जानते हैं कि SSC CHSL का मतलब क्या होता है। एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन इसकी फुल फॉर्म है, जो कि गवर्नमेंट जॉब के अलग-अलग एग्ज़ाम करवाती है। और CHSL का मतलब है कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल, और इसका एग्ज़ाम हर साल स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा करवाया जाता है। और इसमें कौन-कौन सी पोस्ट आती हैं उनको भी देख लेते हैं, जैसे lower divisional clerk, junior secretarial assistant JSA, postal assistant PA, sorting assistant SA, data entry operators और data entry operator grade A. अब ये इन अलग-अलग पोस्ट के लिए कौन-कौन सा सैलरी लेवल क्या है, पे लेवल क्या है, उसको समझते हैं। जो तो है लोअर डिवीज़न क्लर्क या फिर जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट JSA, इनका जो पे लेवल 2 है वो है 19,900 से 63,200, यानी कि 19,900 से 63,200 तक सैलरी मिलती है। और इसके बाद जो आता है पोस्टल असिस्टेंट PA या सोर्टिंग असिस्टेंट SA, इनको जो सैलरी लेवल है पे लेवल 4 वो है 25,500 से 81,100 तक, 25,500 से 81,100 तक। उसके बाद आता है डाटा एंट्री ऑपरेटिंग ऑपरेटर यानी कि DEO, इसका जो पे लेवल है वो है 25,500 से 81,100। और जो लेवल 5 में आता है वो है 29,200 से 92,300 तक है। अब हम बात करते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर जो ग्रेड ए में आते हैं, उनका जो पे लेवल है वो है 25,500 से 81,100। क्वालिफिकेशन की बात करें, क्या एलिजिबिलिटी चाहिए इसके लिए इन पोस्ट पे जॉब प्राप्त करने के लिए, तो केवल प्लस टू पास होना चाहिए। Candidate must have passed twelfth standard और equivalent examination from recognise board और यूनिवर्सिटी। कहने का मतलब किसी भी स्ट्रीम में हो, आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप SSC CHSL government job का एग्ज़ाम दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं SSC CHSL का एग्ज़ाम देने के लिए एज लिमिट क्या है। अगर इसकी एज लिमिट की बात करें तो वह जनरल कैटेगरी के लिए 18 से लेकर 27 साल तक है। इसके अलावा कुछ कैट-, स्पेशल कैटेगरीज में जैसे ओबीसी जनरल वालों को कुछ एज रिलैक्सेशन दी जाती है, वो क्या है वो भी हम देख लेते हैं। ओबीसी वालों को 3 साल की छूट है और एस सी एस टी वालों को पाँच साल की है ये छूट। और जो फिज़िकली डिसेबल है उनमें जनरल वालों को दस साल की, ओबीसी वालों को तेरह साल की, मतलब एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा इन्हें। और फिज़िकल डिसेबल जो एस सी एस टी वाले हैं उनको पंद्रह साल की रिलैक्सेशन है एज में। और जो एक्स सर्विस मैन है उनमें जनरल वालों को तीन साल की, ओबीसी वालों को छः साल की और एस सी एस टी वालों को आठ साल की है। अब हम इसका एग्ज़ाम पैटर्न की बात करते हैं। जो एग्ज़ाम होगा वो थ्री स्टेजेस में होगा। टीयर वन जिसमें ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं, यानी कि एमसीक्यू टाइप ही होता है। सेकंड नंबर पर जो टीयर टू है वह डिस्क्रिप्टिव टाइप पेपर होता है। और थर्ड जो टीयर थ्री है उसमें टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट होगा। अगर टीयर वन एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें जो 2022 का है, उसमें जो ये एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा और इसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हर क्वेश्चन के टू मार्क्स होंगे, यानी कि टोटल 200 मार्क्स का क्वेश्चन होगा जो टीयर वन एग्ज़ाम है, जिसमें 25 क्वेश्चन इंग्लिश लैंग्वेज में से, 25 जनरल इंटेलिजेंस में, 25 क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में से और 25 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस में पूछे जाएंगे। और इसमें पॉइंट फाइव जो है नेगेटिव मार्किंग भी होगी अगर आप गलत आंसर देते हो, यानी कि अगर आप गलत आंसर दोगे तो आपका आधा मार्क्स कट किया जाएगा। अब बात करते हैं टीयर टू एग्ज़ाम पैटर्न 2022 का। इसमें ये एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन होगा। जो टीयर वन था वो था ऑनलाइन और ये वाला एग्ज़ाम आपका होगा जो टीयर टू है ये ऑफलाइन होगा। इसमें आपसे एसे राइटिंग या लेटर एप्लीकेशन राइटिंग के लिए कहा जाता है, जिसमें 200 से 250 वर्ड के लिए एसे राइटिंग और 150 से 200 वर्ड के लिए लेटर या एप्लीकेशन राइटिंग के लिए कहा जाता है, जिसके लिए आपको केवल वन आवर्स मिलता है। एक घंटे में आपने ये करना होता है और इसे क्वालिफाई करने के लिए आपको 33% मार्क्स की ज़रूरत होती है। टीयर थ्री एग्जाम की बात कर रहे हैं, जिसमें L D C, J S A, postal assistant और सॉर्टिंग असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट होगा। और टीयर थ्री में ही जो डाटा एंट्री ऑपरेटर हैं कंप्यूटर टेस्ट होता है, यानी कि डीईओ का कंप्यूटर टेस्ट लिया जाएगा। हम इसकी इंपॉर्टेंट डेट की बात करें जो कि नोटिफिकेशन आया है अभी अभी, ये नोटिफिकेशन फर्स्ट फरवरी को आया था और इसमें बताया गया कि जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो फर्स्ट फरवरी 2022 से स्टार्ट है और लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन की जो है वो है सेवन मार्च इस साल की और last date of online application fees के लिए है एट मार्च। जो अपनी ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस जमा करानी है वो एट मार्च तक करवा सकते हो अगर ऑनलाइन है। और लास्ट डेट जनरेशन ऑफ चालान जो है वो आपका नौ मार्च है उसकी लास्ट डेट। और पेमेंट थ्रू चालान अगर आप कर रहे हैं तो उसके लिए दस मार्च है। और एप्लीकेशन फॉर्म जब पेमेंट में अगर कोई भी करेक्शन के लिए जो लास्ट डेट है वो ग्यारह मार्च से लेकर फिफ्टीन मार्च के बीच बीच में है। और जो SSC CHSL के एग्ज़ाम की डेट है वो मई 2022 है। और पूरी जानकारी के लिए आप S S C dot N I C dot I N यानी कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। Thanks for watching.